हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना YouTube channel adhyayansagar में। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Bihar Samanya Gayan, जिसका फर्स्ट पार्ट हम कर लिए थे। चलिए विषय सूची देख लेते हैं। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं पूर्व मध्यकालीन एवं मध्यकालीन बिहार। प्राचीन बिहार हम लोग कर चुके हैं पिछले वीडियो में। तो आज हम लोग करने वाले हैं पूर्व मध्यकालीन एवं मध्यकालीन बिहार। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। और आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि आप एक लाइक, एक कमेंट और एक सब्सक्राइब करना ना ही भूलें, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है अगला नेक्स्ट वीडियो लाने में। तो आप एक लाइक करते जाइएगा। चलिए शुरू करते हैं नेक्स्ट वीडियो। प्रागैतिहासिक काल। प्रागैतिहासिक काल बिहार के दक्षिणी भाग में, बिहार के दक्षिणी भाग में आदि मानव के निवास के साक्ष्य मिले हैं। तो बिहार के दक्षिण भाग में किसका साक्ष्य मिले हैं? तो आदि मानव का। सबसे पुराने अवशेष आरंभिक पूर्व प्रस्तर युग के हैं। सबसे पुराने अवशेष आरंभिक पूर्व प्रस्तर युग के हैं, जो अनुमानतः, जो अनुमान लगाया जाता है वह एक लाख ईसा पूर्व, जो अनुमान लगाया जाता है वह एक लाख ईसा पूर्व काल के हैं। इनमें पत्थर के कुल्हाड़ियों के, इनमें पत्थर के कुल्हाड़ियों के फल, चाकू और खुरपी के रूप में प्रयोग किए जाने वाले पत्थर के टुकड़े हैं। सबसे पुराने अवशेष, सबसे पुराने अवशेष आरंभिक पूर्व प्रस्तर युग के हैं, जो अनुमानतः एक लाख ईसा पूर्व काल के हैं। जो मिले हैं सो उसका अनुमान लगाया जाता है तो एक लाख ईसा पूर्व काल के हैं। इनमें पत्थर के कुल्हाड़ी के फल, चाकू और खुरपी के रूप में प्रयोग किए जाने वाले पत्थर के टुकड़े मिले हैं। ऐसे अवशेष मुंगेर और नालंदा जिलों में उत्खनन में प्राप्त हुए हैं। ऐसे अवशेष मुंगेर और नालंदा जिलों में उत्खनन में प्राप्त हुए हैं। मध्य पाषाण युग के अवशेष मुंगेर में मिले हैं। मध्य पाषाण युग के अवशेष मुंगेर में मिले। यहीं से परवर्ती पाषाण युग के अवशेष भी मिले हैं, जो पत्थर के टुकड़े से बने हैं।
मध्य पाषाण युग, मध्य पाषाण युग नौ सौ, नौ हजार से चार हजार ईसा पूर्व के अवशेष सिंहभूमि, रांची, पलामू, धनबाद और संथाल परगना जो अब झारखंड में है से प्राप्त हुए हैं। ये छोटे आकार के पत्थर के बने सामान हैं जिनमें तेज धार और नोक हैं। मध्य पाषाण युग, मध्य पाषाण युग नौ हजार से चार हजार ईसा पूर्व के अवशेष सिंहभूम, रांची, पलामू, धनबाद और संथाल परगना जो अब झारखंड में है। संथाल परगना कहाँ है? तो अब झारखंड में है, में है से प्राप्त हुए हैं। ये छोटे आकार के पत्थर के बने सामान हैं जिनमें तेज धार और नोक है, जिसको हम लोग नोकीला बोलते हैं। नवपाषाण युग के अवशेष उत्तर बिहार में चिरांद सारण जिला और चेचर वैशाली जिला से प्राप्त हुआ है। नवपाषाण युग के अवशेष कहाँ से मिला है? तो उत्तर बिहार से। उत्तर बिहार में चिरांद सारण जिला है, चिरांद में एक सारण जिला है और दूसरा चेचर वैशाली जिला है से प्राप्त हुआ है। इनका काल सामान्यतः पच्चीस हजार ईस्वी ईसा पूर्व से पंद्रह सौ पच्चीस सौ ईसा पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व के मध्य निर्धारित किया गया है। नवपाषाण युग के अवशेष उत्तर बिहार, नवपाषाण युग के अवशेष उत्तर बिहार, नवपाषाण युग के अवशेष उत्तर बिहार में चिरांद सारण और चेचर वैशाली जिला से प्राप्त हुए हैं। इनका काल सामान्यतः पच्चीस सौ ईसा पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व के मध्य निर्धारित किया गया है। इनमें न केवल पत्थर के अत्यंत सूक्ष्म औजार प्राप्त हुए हैं बल्कि हड्डी के समान बने सामान भी मिले हैं। ठीक है। ताम्रपाषाण युग में पश्चिम भारत में ताम्रपाषाण युग में पश्चिम भारत में सिंध और पंजाब में हड़प्पा संस्कृति का विकास हुआ है। बिहार में इस युग के प्रवृत्ति चरण के जो अवशेष चिरांद सारण चेचर वैशाली से, सोनपुर गया से, अवशेष चिरांद सारण से, चेचर वैशाली से, सोनपुर गया से और मनेर पटना से प्राप्त हुए हैं। उनसे आदि मानव के जीवन के साक्ष्य और उनमें अन्न उनमें आने वाले क्रमिक परिवर्तनों के संकेत मिलते हैं। उत्खनन या उत्खनन मतलब होता है वो वहाँ पर खोना गया है, तो उत्खनन यानी कि खोनने में प्राप्त मृतदंड और मिट्टी के बर्तनों के टुकड़े तत्कालीन भौतिक संस्कृति पर प्रकाश डालने से सहायक सिद्ध हुए हैं। ऐतिहासिक काल ऐतिहासिक काल उत्तर वैदिक काल एक हजार से छः सौ ईसा पूर्व में आर्यों का प्रसार पूर्वी भारत में आरंभ हुआ। उत्तर वैदिक काल उत्तर वैदिक काल एक हजार से छः सौ ईसा पूर्व में आर्यों का प्रसार पूर्वी भारत में आरंभ हुआ, शुरू हुआ। लोहे का उपयोग भारत में एक हजार से आठ सौ ईसा पूर्व के मध्य आरंभ हुआ। लोहा का आविष्कार भारत में एक हजार से आठ सौ ईसा पूर्व के मध्य आरंभ हुआ। लगभग इसी समय आर्यों का बिहार में विस्तार भी आरंभ हुआ। आर्यों का विस्तार बिहार में कब हुआ? तो इसी समय जब लोहा का आविष्कार हुआ भारत में एक हजार से आठ सौ ईसा पूर्व के मध्य, उसी समय आर्य का बिहार में भी विस्तार हो गया, यानी फैल गया। आठ सौ ईसा पूर्व के आसपास रची गई शतपथ ब्राह्मण में गंगेय घाटी के क्षेत्र बिहार का क्षेत्र आठ सौ ईसा पूर्व के आसपास रची गई शतपथ ब्राह्मण में गांगेय घाटी के क्षेत्र बिहार का क्षेत्र भी इसमें शामिल था। आर्य द्वारा आर्यों द्वारा जंगलों को जलाकर और काटकर साफ करने की चर्चा मिलती है। आर्यों द्वारा यानी आर्य के द्वारा ही जंगलों को आर्यों द्वारा ही जंगलों को जलाकर काटकर साफ करने की चर्चा मिलती है। छठी शताब्दी में छठी शताब्दी ईसा पूर्व में उत्तर भारत में विशाल संगठित राज्यों का अभ्युदय हुआ। छठी शताब्दी में उत्तर भारत में विशाल संगठित राज्यों का उदय हुआ। जिन सोलह महाजनपदों और लगभग दस गणराज्यों की चर्चा इस काल में बौद्ध ग्रंथों में मिलती है। जिन सोलह जन महाजनपदों और लगभग दस गणराज्यों की चर्चा इस काल में बौद्ध ग्रंथों में मिलती है, उनमें से तीन महाजनपद अंग, मगध और लिच्छवी, अंग, मगध और लिच्छवी गणराज्य बिहार के क्षेत्र में हैं।
एक बार और रिपीट कर लेते हैं। जिन सोलह महाजनपदों और लगभग दस गणराज्यों की चर्चा इस काल में यानी बौद्ध ग्रंथ में मिलती है, जिनमें से महाजनपद अंग, मगध और लिच्छवी ये तीनों जो हैं गणराज्य सो बिहार के क्षेत्र में आता है, बिहार के क्षेत्र में स्थित है या आता है। इनके संबंध में विस्तृत जानकारी अंगुत्तर निकाय में मिलती है। इसकी विस्तृत यानी कि पूरा डिटेल्स में इसकी जानकारी अंगुत्तर निकाय में मिलती है। प्रोप्राइटर आर एस डेविस की पुस्तक बुद्धिस्ट इंडिया के अनुसार, प्रोप्राइटर आर एस डेविस की पुस्तक बुद्धिस्ट इंडिया के अनुसार सोलह महाजनपद थे। कितने महाजनपद थे? सोलह। पहला है काशी, दूसरा है कौशल, तीसरा है अंग, चौथा है मगध, पांचवा है वज्जी, छठा है मल्ल, सात है चेदी, आठवां है वत्स, नौवां है कुरु और दसवां है पांचाल, ग्यारहवां है मत्स्य, बारहवां है सुरसेन, चौ तेरहवां है अस्मक या अस्मक ऐसे भी लिखा जाता है, और चौदहवां है अवंती, पंद्रहवां है गंधार और सोलह है कंबोज। ये सोलह महाजनपद थे। गंगा नदी के उत्तर में लिच्छवियों का गणराज्य था। गंगा नदी के उत्तर में लिच्छवियों का गणराज्य था जो विभिन्न राज्यों का महासंघ, विभिन्न राज्यों का महासंघ था। इसकी सीमाएं वर्तमान वैशाली और मुजफ्फरपुर जिलों तक फैली हुई थी। गंगा के नदी के गंगा नदी में लिच्छवियों का गणराज्य था। गंगा नदी के उत्तर में लिच्छवियों का गणराज्य था जो विभिन्न गणराज्यों का महासंघ था। विभिन्न राज्यों का क्या था? महासंघ था। इसकी सीमाएं चौहद्दी वर्तमान में वैशाली जिला और मुजफ्फरपुर जिलों तक फैली हुई थी और इसकी राजधानी वैशाली थी। इसकी राजधानी कहाँ थी? वैशाली थी लिच्छवियों का। अंग, अंग का राज्य वर्तमान मुंगेर और भागलपुर क्षेत्र के भागलपुर भागलपुर जिलों के क्षेत्र में फैला था। अंग का राज्य वर्तमान मुंगेर और भागलपुर जिलों के क्षेत्र में फैला था। इसकी राजधानी चंपा वर्तमान में चंपा नगर भागलपुर के समीप थी।
मगध मगध के अधीन वर्तमान पटना, नालंदा, गया जिले क्षेत्र के थे। मगध के अधीन वर्तमान पटना, नालंदा और गया जिले के क्षेत्र थे। इसकी राजधानी गिरिव्रज अथवा राजगृह वर्तमान में राजगीर थी। आर्यों के आगमन के पूर्व बिहार, यानी कि आर्यों के बिहार में आने के पहले तो पूरा पाषाण काल के औजार बिहार के गया, मुंगेर, पटना आदि स्थानों से मिले हैं। तो पूरा पाषाण काल के औजार बिहार के गया से, मुंगेर से, पटना से आदि स्थानों से मिले हैं। इन स्थानों से पूरा पाषाण युग के चाकू, खुरपी, कुल्हाड़ी आदि के अवशेष आदि के अवशेष प्राप्त हुए हैं। मुंगेर के मुंगेर के भीम बांध से पूरा पाषाण युग के औजार मिले हैं। मुंगेर जो जिला है वहाँ से भीम बांध के पूरा पाषाण युग के औजार मिले हैं। गया के जेठियन पूरा पाषाण युग के कुल्हाड़ी, चाकू आदि प्राप्त हुए हैं। गया जिले के गेठियन से पूरा पाषाण युग के कुल्हाड़ी, चाकू आदि प्राप्त हुए हैं। सोनपुर और सारण के चिरांद से हड़प्पा युगीन काले और लाल मृदा मृद भांड के अवशेष प्राप्त हुए हैं। ऐसे अवशेष भागलपुर, राजगीर व वैशाली से प्राप्त हुए हैं। ये सामग्रियां एक हजार ईसा पूर्व की है, जो बिहार में ताम्रपाषाण युग की सभ्यता के प्रमाण है। सोनपुर और सारण के चिरांद से हड़प्पा युगीन काले और लाल मृदभांड के अवशेष प्राप्त हुए हैं। ऐसे अवशेष भागलपुर, राजगीर व वैशाली से प्राप्त हुए हैं। ये सामग्रियां एक हजार ईसा पूर्व की है, जो बिहार में ताम्रपाषाण युग सभ्यता के प्रमाण है। उत्तर पाषाण युग उत्तर पाषाण युग में बिहार सांस्कृतिक रूप से विकसित अवस्था में था। लोग ने गुफाओं से निकलकर कृषि कार्य शुरू करना किया, यानी कि उत्तर पाषाण युग में बिहार सांस्कृतिक रूप से विकसित अवस्था में था। उत्तर पाषाण युग में लोगों ने गुफाओं से निकलकर कृषि यानी कि खेती बाड़ी करना शुरू किया था। पशुओं को पालने लगे लोग। इसे समय तक मार्दभांड यानी मृदभांड बनाना, खाना पकाना और संचय करना यानी कि एब्जॉर्ब करना, इकट्ठा करना आदि सीख गए थे। कब? उत्तर पाषाण युग में। ऋग्वेद के अनुसार ऋग्वेद के अनुसार आर्यों के आगमन यानी कि आर्यों के आने के पूर्व बिहार में सभ्यता संस्कृति यानी कि सभ्यता संस्कृति का विकास हो चुका था। यानी कि ऋग्वेद को बिहार में प्रवेश करने से पहले, आने से पहले सभ्यता संस्कृति का विकास हो चुका था। ऋग्वेद में बिहार क्षेत्र के लिए किकट एवं वरत्य शब्द का उल्लेख हुआ है। ऋग्वेद में बिहार क्षेत्र के लिए किकट एवं वरत्य शब्दों का उल्लेख यानी कि विवरण दिया गया है। वाल्मीकि रामायण में मलद और करुणा शब्द संभवतः बक्सर क्षेत्र के लिए प्रयुक्त हुआ है। राम ने यहाँ राक्षसी तारका का वध किया था, यानी सामना किए थे। वायु पुराण में गया क्षेत्रों में असुरों के राज होने की चर्चा की गई है। वायु पुराण में गया क्षेत्र में असुरों के राज होने की यानी कि असुर वहाँ पर निवास करते थे, वहाँ वहाँ का राजा होता थे, राज करते थे, उन्हें का चर्चा किया गया है वायु पुराण में। बिहार में आर्यों का आगमन यानी कि बिहार में आर्यों का आगमन यानी प्रवेश कैसे हुआ। कुछ इतिहासज्ञों के अनुसार कुछ इतिहासज्ञों के अनुसार भारत में ईरान से आए तथा ऋग्वैदिक काल में 1500 से 1000 ईसा पूर्व में वे पंजाब हरियाणा क्षेत्र में बसे। यानी कि कुछ इतिहासज्ञों के अनुसार आर्य भारत में ईरान से आए। कहाँ से आए थे? तो ईरान से। तथा ऋग्वैदिक काल में 1500 से ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व में वे पहले पंजाब हरियाणा क्षेत्र में बसे थे। पंजाब हरियाणा क्षेत्र में यानी कि ईरान से आए थे। कुछ इतिहासज्ञों के अनुसार वो ईरान से आए और 1500 से एक हज़ार ईसा पूर्व में और वे पंजाब हरियाणा क्षेत्र में बसे। उसके बाद ऋग्वेद में बिहार के लिए ककिट यानी कि ऋग्वेद में बिहार के लिए किकट क्षेत्र अमित्र शासक प्रेमगंध का उल्लेख है तथा उसमें अंग और मगध क्षेत्र में जाने की इच्छा व्यक्त की गई है। वैसे तो कुछ आर्यों वैसे तो कुछ आर्य ऋग्वैदिक काल में भी बिहार आ चुके थे, किंतु लेकिन मुख्य रूप से आर्यों ने उत्तर वैदिक काल में खासकर अथर्ववेद की रचना की। उत्तर वैदिक काल में आर्यों ने अथर्ववेद की रचना के दौरान बिहार में प्रवेश किया था। अथर्ववेद की जिस समय रचना हो रहा था उसी समय आर्यों ने बिहार में एंट्री किया था, यानी प्रवेश किया था, यानी आगमन हो गया था।
आर्यों के सांस्कृतिक वर्चस्व का प्रारंभ ब्राह्मण ग्रंथों की रचना के समय हुआ। आर्यों के सांस्कृतिक वर्चस्व जो हुआ वो प्रारंभ ब्राह्मण ग्रंथों की रचना के समय हो गया था। शतपथ ब्राह्मण, ऐतरेय, अरण्यक, वाजसनेयी संहिता, सांख्यायन, अरण्यक, कौशितकी अरण्यक, पंचविंश ब्राह्मण, अरण्यक ग्रंथों, गोपथ ग्रंथों, महाभारत आदि में वर्णित घटनाओं से तत्कालीन बिहार के विषय में काफी जानकारी मिलती है। गया जिले गया जिले में गया, राजगीर, पुनपुन आदि क्षेत्रों को पुराणों, वायु पुराणों, पद्म पुराणों आदि में पवित्र क्षेत्रों की श्रेणी में रखा गया है। गया, राजगीर, पुनपुन आदि क्षेत्रों को पुराणों में, वायु पुराण, पद्म पुराण आदि में पवित्र क्षेत्रों यानी कि शुद्ध क्षेत्रों की श्रेणी में रखा गया है इन सभी क्षेत्र को। वराह पुराण, वराह पुराण में कीकट को एक अपवित्र प्रदेश बताया गया है। वह पुराण को, वराह पुराण को कीकट को एक अपवित्र क्षेत्र यानी प्रदेश बताया गया है। विदेह में आर्य के बसने के बाद शतपथ ब्राह्मण की रचना हुई है। विदेह में आर्य पहले बस चुके थे, उसके बाद शतपथ ब्राह्मण की रचना हुई है, क्योंकि इसमें ही विदेह का सर्वप्रथम उल्लेख किया गया है, क्योंकि इसमें ही सर्वप्रथम उल्लेख विदेह का किया गया है। विदेह माधव द्वारा अपने पुरोहित गौतम रहुगान की अग्नि का पीछा करते हुए वर्तमान गंडक नदी यानी कि सदा नीरा नदी, गंडक को सदा नीरा भी कहते हैं, तक पहुंचने की बात शतपथ ब्राह्मण में ही की गई है। विधेय माधव द्वारा अपने पुरोहित गौतम राहुगण की अग्नि का पीछा करते हुए वर्तमान गंडक नदी यानी सदानीरा नदी तक पहुंचने की बात शतपथ ब्राह्मण में की गई है। महाजनपद काल में बिहार, महाजनपद काल में बिहार छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत के सोलह महाजनपदों में से तीन वज्जी लिच्छवी गणराज्य मगध अंग बिहार के क्षेत्र में थे। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत के सोलह महाजनपदों में, कितने महाजनपद में? सोलह में से तीन, पहला है वज्जी, दूसरा लिच्छवी लिच्छवी मगध और अंग बिहार के क्षेत्र में था। आधुनिक उत्तर बिहार को प्राचीन काल में वज्जी नाम से भी जाना जाता था। आधुनिक उत्तर बिहार को प्राचीन काल में वज्जी नाम से भी जाना जाता था। वज्जी महाजनपद आठ राज्यों का एक संघ था। कितने राज्यों का संघ था? आठ। यानी वज्जी महाजनपद आठ राज्यों का एक संघ था, जिसमें वज्जी के अतिरिक्त वैशाली के लिच्छवी, मिथिला के विदेह तथा कुंडग्राम के ज्ञातिक विशेष रूप से विख्यात थे। वैशाली वैशाली उत्तरी बिहार के उत्तरी बिहार के वर्तमान वैशाली उत्तरी बिहार के वर्तमान वैशाली जिले में स्थित आधुनिक बसाढ़ है। वैशाली उत्तरी बिहार के वर्तमान वैशाली जिले में स्थित आधुनिक बसाढ़ है। मिथिला की पहचान नेपाल की सीमा में स्थित जनकपुर धाम नामक नगर से की जाती है। मिथिला की पहचान जो की जाती है सो नेपाल की सीमा में स्थित जनकपुर धाम नामक नगर है, वहाँ से की जाती है। यहाँ पहले राजतंत्र था, यहाँ पहले राजतंत्र था, परंतु बाद में गणतंत्र स्थापित हो गया। अन्य चार राज्यों में संभवतः उग्र, भोग, इक्ष्वाकु तथा कौरव थे। अन्य चार राज्य में संभवतः उग्र, भोग, इक्ष्वाकु तथा कौरव थे। जैन साहित्य में ज्ञात को के साथ उल्लेख हुआ है, साथ ही इन्हें एक ही संथागार का सदस्य कहा गया है। बुद्ध के काल में यह आठ जनों यानी कि अटकुल का एक शक्तिशाली संघ था। वज्जी संघ में आठ जातियां थीं, जिनमें विदेह, लिच्छवी, ज्ञातिक और वज्जी प्रसिद्ध थी। इनमें उग्र, भोग, कौरव और इक्ष्वाकु थे। वज्जी संघ में आठ जातियां थीं। कितने जातियां? वज्जी संघ में आठ जातियां थीं। वज्जी संघ में आठ जातियां थीं, जिनमें विदेह, लिच्छवी, ज्ञातिक और वज्जी प्रसिद्ध थी। आठ में से ये विदेह, लिच्छवी, ज्ञातिक और वज्जी प्रसिद्ध था और इनमें उग्र, भोग, कौरव और इक्ष्वाकु भी था। लिच्छवी क्षत्रिय थे, लिच्छवी जाति से क्षत्रिय थे। ये संभवतः यह आर्यों से अलग किसी अन्य जाति से संबंध रखते थे। आर्य के अलावा ये दूसरे जाति से संबंध रखते थे, यानी कि आर्य से नहीं रखते थे। मिथिला के विदेह वज्जी संघ में सदस्य थे। मिथिला के विदेह वज्जी संघ में सदस्य थे। किसी समय विदेह में वैशाली भी शामिल था। किसी समय विदेह में वैशाली भी शामिल था।
वैशाली के कुंडग्राम की ज्ञातक जाति के लोग भी संघ के सदस्य थे। वैशाली के कुंडग्राम की ज्ञातिक जाति के लोग भी संघ के सदस्य थे। चौबीसवें तीर्थकर महावीर, चौबीसवें तीर्थकर महावीर कौन से तीर्थकर थे, कितने नंबर के? तो चौबीस में ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, ये बार बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, यहाँ से इम्पोर्टेंट हो जाता है अधिक। तो महावीर चौबीसवें तीर्थंकर तीर्थंकर जैन ज्ञातक ही थे। हत्थीग्राम के उग्र जाति भी संघ में सदस्य थे। हत्थीग्राम के उग्र जाति भी संघ में सदस्य थे। भोगनगर भोगनगर जाति भोग अयोध्या विदेह से आकर इक्ष्वाकु जाति तथा हस्तिनापुर से आई कौरव जाति के लोग संघ के सदस्य बने थे। भोगनगर जाति के जाति भोग अयोध्या विदेह से आकर इक्ष्वाकु जाति तथा हस्तिनापुर से आई कौरव जाति के लोग संघ के सदस्य बने। वज्जी संघ के प्रधान एवं लिच्छवी सरदार चेतक या चेटक की बेटी का विवाह ज्ञातिक कुल में हुआ था। वज्जी संघ के प्रधान एवं लिच्छवी सरदार वज्जी संघ के प्रधान लिच्छवी सरदार चेतक या चेटक की बेटी का विवाह ज्ञातिक कुल में हुआ, जहां महावीर पैदा हुए थे। चेटक की पुत्री यानी कि बेटी चेल्हना का विवाह चेल्हना का विवाह मगध नरेश बिंबिसार के साथ हुआ। चेटक की पुत्री चेल्हना का विवाह मगध नरेश बिंबिसार के साथ हुआ। वैशाली में प्रसिद्ध नर्तकी आम्रपाली थी, यानी कि डांस। वैशाली में प्रसिद्ध नाटक यानी कि डांस आम्रपाली थी, जो वैशाली की नगर वधू के पद पर आसीन हुई। जो वैशाली के नगर वधू नगर वधू यानी कि उस नगर की बहू के पद पर आसीन हुई। आम्रपाली का कथित संबंध तत्कालीन मगध नरेश अजातशत्रु के साथ था। आम्रपाली का कथित संबंध तत्कालीन मगध नरेश अजातशत्रु के साथ था। अपने प्रवास के दौरान भगवान बुद्ध ने आम्रपाली के निवास पर भोजन किया था। अपने प्रवास के दौरान भगवान बुद्ध ने भगवान बुद्ध अपने प्रवास के दौरान आम्रपाली के निवास स्थान पर भोजन किया था। आम्रपाली ने बौद्ध संघ को एक उद्यान समर्पित किया था। मगध सम्राट अजातशत्रु ने वज्जी संघ में फूट डलवाई और उस पर आक्रमण करके वज्जी संघ को पराजित कर दिया यानी कि हरा दिया तथा मगध साम्राज्य की सीमा का विस्तार यानी कि फैला दिया।
वैशाली नगर के संस्थापक विशाल के वैशाल या वैशालिका राजवंश का प्रारंभ मनु के पुत्र नमदेष्टि से होता है। वैशाली नगर के संस्थापक विशाल के वैशाल या वैशालिका राजवंश का प्रारंभ मनु के पुत्र नमनेदिष्ट से होता है। इस वैशाली के राजवंश का उल्लेख मूलतः विष्णु पुराण, गरुड़ पुराण, वायु पुराण एवं भागवत पुराण के अलावा कुछ अन्य स्रोतों से भी मिलता है। इस राजवंश में कुल तैंतीस शासक हुए, जिनमें मनु पुत्र नमनेदिष्ट प्रथम राजा थे। वैशाली नगर की स्थापना करने वाले विशाल, वैशाली नगर की स्थापना करने वाले विशाल इस राजवंश के चौबीसवें राजा थे। वैशाली नगर की स्थापना किया था विशाल ने और यह राजवंश के चौबीसवें राजा थे, जबकि सुमित या प्रमित प्रमति इस राजवंश के आखिरी राजा हुए। वैस यानी कि वैशाली नगर की स्थापना करने वाले विशाल इस राजवंश के चौबीसवें राजा थे, जबकि सुमित सुमति या प्रमति इस राजवंश के आखिरी राजा हुए। कौन? सुमति या प्रमति राजवंश के राजवंश के चौबीसवें राजा कौन थे? तो विशाल, जो वैशाली जिला की स्थापना किया। तो बी से वी से विशाल, वी से व से वैशाली, तो याद रखेंगे आप लोग, इंपॉर्टेंट हो जाता है। व से वैशाली, व से विशाल। तो और ये चौबीसवें राजवंश के चौबीसवें राजा थे और सुमति और प्रमति राजवंश की आखिरी यानी कि अंतिम राजा हुए। महात्मा बुद्ध के समय में उत्तर भारत की राजनीति में चार शक्तिशाली राजतंत्रों कोसल, वत्स, अवंती एवं मगध का वर्चस्व था, जिनमें मगध था, जिनमें एक मगध था। मगध का सर्वप्रथम उल्लेख यानी कि उसके बारे में विवरण, उसके बारे में जानकारी अथर्ववेद में मिलता है। मगध महाजनपद में वर्तमान घटना और वर्तमान पटना और गया जिले में शामिल था। मगध का सर्वप्रथम उल्लेख यानी कि सबसे पहले उल्लेख, उसके बारे में जानकारी अथर्ववेद में मिलता है। मगध महाजनपद में वर्तमान पटना और गया जिले में शामिल था। मगध महाजनपद की सीमा, मगध महाजनपद की सीमा उत्तर में गंगा से दक्षिण में विंध्य पर्वत तक, पूर्व में चंपा से पश्चिम में सोन नदी तक विस्तृत था, यानी कि फैला हुआ था। मगध महाजनपद की सीमा यानी कि चौहद्दी उत्तर में गंगा से दक्षिण में विंध्य पर्वत तथा पूर्व में चंपा और पश्चिम से सोन नदी तक फैला हुआ था। मगध की प्राचीन राजधानी, मगध की प्राचीन राजधानी राजगृह या गिरिव्रज थी। प्राचीन राजधानी यानी कि पहले का राजधानी राजगृह या गिरिव्रज थी। यह पांच पहाड़ियों के बीच स्थित यानी कि पांच पहाड़ियों के बीच में स्थित यानी बसा हुआ था। नगर के चारों ओर पत्थर की सुदृढ़ प्राचीन बनवाई गई थी। नगर के चारों तरफ पत्थर के सुदृढ़ प्राचीन बनवाई गई थी। कालांतर में मगध की राजधानी पाटलिपुत्र में स्थापित हो गई। कालांतर में मगध की राजधानी पाटलिपुत्र में स्थापित हो गई। न तो पहले कहा था राजगृह या गिरिव्रज में थी, लेकिन कालांतर में मगध की राजधानी पाटलिपुत्र में स्थापित हो गई। मगध राज्य ने समकालीन शक्तिशाली राजतंत्रों ने कोसल, वत्सव, अवंती को अपने राज्य में मिला लिया। मगध राज्य ने समकालीन शक्तिशाली राजतंत्रों ने कोसल, वत्सव व अवंती को अपने राज्य में मिला लिया। मगध का शासन क्षेत्र पूरे देश में विस्तृत हो गया, यानी कि उसका शासन जो था वो पूरे देश में फैल गया। मगध साम्राज्य के गौरव का वास्तविक संस्थापक बिंबिसार था। मगध साम्राज्य के गौरव का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो बिंबिसार था मगध साम्राज्य का। वह महात्मा बुद्ध की मित्र एवं संरक्षक था। वह महात्मा बुद्ध की मित्र एवं संरक्षक था। बिंबिसार एक महान विजेता था। बिंबिसार एक महान विजेता था। जीता जो युद्ध में जीता होता है उसी विजेता का, यानी कि किसी क्षेत्र में जीता हुआ व्यक्ति को विजेता कहा जाता है और उसी क्षेत्र में विजेता से हारा हुआ व्यक्ति को उपविजेता कहा जाता है। तो उसने अपने पड़ोसी राज्य अंग का अंग पर आक्रमण, यानी कि उसके पड़ोस के राज्य था अंग, उस पर आक्रमण कर यानी कि उसे लड़ाई झगड़ा कर उसे जीता था तथा अपने साम्राज्य में मिला लिया। फिर उसको भी अंग को भी अपना साम्राज्य में मिला लिया। बिंबिसार वृद्धा अवस्था में यानी कि बूढ़ा होने में अपने पुत्र अजातशत्रु द्वारा मारा गया। जब बूढ़ा हो गया बिंबिसार तो अपने पुत्र अजातशत्रु यानी कि बिंबिसार का पुत्र कौन था? तो अजातशत्रु द्वारा मारा गया।
अजातशत्रु घोर साम्राज्यवादी था। अजातशत्रु क्या था? तो घोर साम्राज्यवादी था। उसने वज्जी संघ के परास्त कर उसका राज्य मगध में मिला लिया। अजातशत्रु घोर साम्राज्यवादी था, उसने वज्जी संघ को परास्त कर उसका राज्य मगध में मिला लिया। अब यानी कि बिंबिसार ने अंग को मगध में मिलाया। अब उसका बेटा अजातशत्रु ने वज्जी संघ को परास्त कर यानी कि हरा कर मगध में मिला लिया वज्जी को। इसके पश्चात उसने मल्लों के संघ को भी वर्जित किया था। अभिज्ञान चिंतामणि के अनुसार कीकट और मगध समानार्थी है। अभिज्ञानी चिंतामणि के अनुसार कीकट और मगध समानार्थी है। मगध तथा अंग एक दूसरे के पड़ोसी साम्राज्य थे तथा दोनों को दोनों को पृथक करती हुई चंपा चंपा नदी बहती थी। अंग का प्रथम उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है। अंग का प्रथम उल्लेख उसके बारे में जानकारी अथर्ववेद में मिलता है। अंग महाजनपद उत्तरी बिहार के भागलपुर तथा मुंगेर जिले वाले क्षेत्र में स्थित था। इस राज्य इस राज्य की स्थापना अंग नामक राजकुमार ने किया था। यानी अंग का राज्य अंग महाजनपद उत्तरी बिहार के भागलपुर तथा मुंगेर जिले में क्षेत्र में स्थित था। अंग कहाँ था? तो भाग उत्तरी बिहार के भागलपुर तथा मुंगेर जिले में में क्षेत्र में स्थित था। इस राज्य की स्थापना अंग नामक राजकुमार यानी कि उन्हीं के नाम पर यानी कि राजकुमार खुद अपने नाम पर अंग की राजधानी चंपा को वर्तमान भागलपुर के निकट स्थित थी। महाभारत तथा पुराणों में चंपा के प्राचीन नाम मालिनी का उल्लेख मिलता है। महाभारत तथा पुराणों में चंपा के प्राचीन नाम यानी कि पहले का नाम मालिनी का उल्लेख मिलता है। दीघनिकाय दीघनिकाय के अनुसार इस नगर दीघनिकाय के अनुसार इस नगर के निर्माण की योजना विख्यात वास्तुकार महागोविंद ने प्रस्तुत की थी। प्राचीन काल में चंपा नगरी अपने वैभव और व्यापार के लिए विख्यात था। हैनसांग ने इस स्थान चंपा को चेनपो कहा। हैनसांग ने इस स्थान को चंपा को चेनपो कहा। हैनसांग ने इस स्थान यानी चंपा को चेनपो कहा।
तिक्षु तितुक्षी अंग का पहला आर्य राजा था। तितुक्षी अंग का पहला राजा हेनसांग था। यह कुल पच्चीस, यहाँ कुल पच्चीस राजा हुए। अंग के तीन अंतिम राजाओं में प्रथम दधिवाहन थे, जिनकी पुत्री चंदना महावीर के जैन धर्म को स्वीकार करने वाली प्रथम महिला थी। एक बार और रिपीट कर लेते हैं। तितुक्षी अंग का पहला आर्य राजा था। यहाँ कुल पच्चीस राजा हुए। अंग के तीन अंतिम राजाओं में प्रथम दधिवाहन थे। प्रथम कौन थे? यानी अंग के तीन अंतिम राजाओं में प्रथम दधिवाहन थे, जिनकी पुत्री चंदना महावीर के जैन धर्म को स्वीकार करने वाली प्रथम महिला थी। वत्स राजा ने चंपा पर आक्रमण किया। वत्स राजा ने चंपा पर आक्रमण कर दिया। अंग के दूसरे राजा द्रव दृढ़वर्मन ने अपनी पुत्री का विवाह उदयन के साथ किया। अंग का दूसरा राजा दृढ़वर्मन ने अपनी पुत्री का विवाह उदयन के साथ कर दिया। अंग का पड़ोसी राज्य मगध था। अंग का पड़ोसी राज्य मगध था। जिस तरह काशी तथा कौशल में सत्ता के लिए संघर्ष चल रहा था, उसी प्रकार अंग तथा मगध के बीच भी दीर्घकालीन संघर्ष चला। अंग के शासक ब्रह्मदत्त ने मगध के राजा भट्टिय का पहले पराजित कर मगध राज्य के कुछ भाग को जीत लिया। अंग के शासक ब्रह्मदत्त ने मगध के राजा भट्टिय को पहले पराजित कर यानी हराकर मगध राज्य के कुछ भाग को जीत लिया, लेकिन बाद में अंग का राज्य मगध में मिला लिया। लेकिन बाद में अंग का राज्य जो जीता था कुछ भाग वो मगध में मिला लिया गया। ब्रह्मदत्त इस वंश का अंतिम शासक था। ब्रह्मदत्त इस वंश का अंतिम शासक था, जिसे हराकर बिंबिसार ने अंग पर अधिकार कर लिया और ब्रह्मदत्त को हरा दिया और अंग को भी अपना मगध में मिला लिया। अंग के प्रमुख शहर चंपा, असरपुर, आसन एवं भक्षीय थे भक्षीय थे। महापरिनिर्वाण सूत्र में चंपा के अलावा महापरिनिर्वाण के महापरिनिर्वाण में महापरिनिर्वाण सूत्र में चंपा के अलावा अन्य पांच महानगरियों जैसे कि राजगिरी, श्रावस्ती, साकेत, कौशाम्बी और बनारस दिए गए। अंग के पांच शहर असम, असरपुर, आसान, वक्षीय थे। महापरिनिर्वाण सूत्र में चंपा के अलावा पांच महानगरियों के नाम राजगिरी, श्रावस्ती, साकेत, कौशाम्बी और बनारस दिए गए।
बुद्ध काल में गंगा घाटी में लगभग दस गणराज्य थे। बुद्ध काल में गंगा घाटी में लगभग दस गणराज्य थे। इनमें अलकप के बुली, वैशाली के लिच्छवी और मिथिला के विदेह बिहार के अंतर्गत आते हैं। बुद्ध काल में गंगा घाटी में लगभग दस गणराज्य थे। इनमें अलकप के बुली और वैशाली के लिच्छवी और मिथिला के विदेह बिहार के अंतर्गत आते हैं। बिहार के प्राचीन गणराज्य अल अलकप के बुली, अलकप की बोली, अलकप की बोली गणराज्य आधुनिक बिहार राज्य के शाहाबाद, भोजपुर, आरा और मुजफ्फरपुर जिलों के बीच में स्थित था। बोली लोग बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, यानी कि बौद्ध धर्म के मानते थे। महापरिनिर्वाण सूत्र के अनुसार बुद्ध की मृत्यु चार सौ सतासी ईसा पूर्व के पश्चात उन्होंने अवशेषों का एक भाग प्राप्त किया था तथा उस पर स्तूप की निर्माण करवाया था। वैशाली के लिच्छवी, वैशाली के लिच्छवी बुद्ध काल के सबसे बड़े तथा शक्तिशाली राज्य वैशाली के लिच्छवी, यानी कि बुद्ध काल के सबसे बड़े तथा शक्तिशाली राजा कौन थे? तो वैशाली के लिच्छवी गणराज्य की स्थापना सूर्यवंश के संस्थापक इक्ष्वाकु के पुत्र विशाल ने किया था। ईसा पूर्व शताब्दी सदी के आसपास, ईसा पूर्व शताब्दी सातवीं सदी के आसपास वैशाली का राजतंत्र गणतंत्र में परिवर्तित कर दिया गया। कालांतर में वज्जी महासंघ की राजधानी, कालांतर में वज्जी महासंघ की राजधानी वैशाली वसाढ़ बनाई गई, जिसकी सीमाएँ वर्तमान वैशाली और मुजफ्फरपुर जिलों में फैली हुई है। लिच्छवी वज्जी संघ में सर्वप्रथम थे। लिच्छवी वज्जी संघ में सर्वप्रथम थे। महावग्ग जातक में वैशाली को एक धनी, समृद्धशाली तथा घनी आबादी वाला नगर कहा गया है। महावग्ग जातक में वैशाली को एक धनी, समृद्धशाली तथा घनी आबादी वाला नगर कहा गया है। यहाँ अनेक सुंदर भवन, चैत्य तथा विहार थे। एकपन एकपन जातक से स्पष्ट होता है कि वैशाली नगर चारों ओर से तीन दीवारों से घिरा हुआ था। प्रत्येक दीवार एक दूसरे से एक योजन दूरी थी और उसमें और उसमें पहरे मनीरों वाली थी द्वारा बने हुए थे।
प्रत्येक दीवार एक दूसरे से एक योजना दूर थी, एक योजन दूर थी और उसमें पहरे की मीनारों वाले तीन द्वार बने हुए थे, यानी कि तीन गेट बना हुआ था। लिच्छवियों ने महात्मा बुद्ध के निवास हेतु महावन में प्रसिद्ध कट्टागारशाला का निर्माण की करवाया था, जहां रहकर बुद्ध ने उपदेश दिए थे। लिच्छवियों ने महात्मा बुद्ध के निवास हेतु महावन में प्रसिद्ध कट्टागारशाला का निर्माण करवाया था, जहां रहकर बुद्ध ने उपदेश दिए थे। लिच्छवी लोग अत्यंत स्वाभिमानी और स्वतंत्रता प्रेमी थे। उनकी शासन व्यवस्था संगठित थी। बुद्ध काल में अपनी समृद्धि की पराकाष्ठा पर स्थित लिच्छवी का राजा चेटक था, जिसकी कन्या पुत्री चेल्हना का विवाह मगध नरेश बिंबिसार के साथ हुआ। इस संबंध में ललित विस्तार में उल्लेखित मिलता है। इसके बारे में जो है सो ललित विस्तार में उल्लेख मिलता है, इसके बारे में जानकारी मिलता है। महावीर की माता त्रिशला चेटक की बहन थी। महावीर का जो माँ था वो मात त्रिशला चेटक की बहन थी। बिंबिसार के काल में लिच्छवी लोग काफी शक्तिशाली थे। महात्मा बुद्ध ने उनकी एकता, शक्ति और गणराज्य की काफी प्रशंसा यानी कि काफी उनके बारे में बताया है, काफी प्रशंसा की है। कौटिल्य के अर्थ सॉरी जैन साहित्य से पता चलता है कि अजातशत्रु के विरुद्ध चेटक ने मल्ल, काशी, कौशल के साथ मिलकर एक सम्मिलित मोर्चा बनाया था। जैन साहित्य से पता चलता है कि अजातशत्रु ने विरुद्ध चेटक ने मल्ल, काशी तथा कौशल के साथ मिलकर एक सम्मिलित मोर्चा बनाया था। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में भी उनका वज्जियों का वर्णन है। कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है उनका वज्जियों का वर्णन है। अर्थशास्त्र का जनक कौन है? तो कौटिल्य हैं। यही पाणिनि ने ब्रिज नाम लिखा है। पाणिनि ने ब्रिज नाम लिखा है पर लिच्छवियों का उल्लेख नहीं किया है। पाणिनि ने ब्रिज नाम लिखा है पर लिच्छवियों का उल्लेख यानी कि उसके बारे में विवरण नहीं दिया है। कात्यायन और पतंजलि ने भी ब्रिजों का वर्णन किया है, जिनका सार्वभौमिक राज्य था।
गुप्त वंश की प्रसिद्ध लिच्छवियों के साथ विवाह संबंध स्थापित करने से हुई। गुप्त वंश की प्रसिद्ध लिच्छवियों के साथ विवाह संबंध स्थापित करने से हुई। चंद्रगुप्त प्रथम ने कुमार देवी जो लिच्छवी राजकुमारी थी से विवाह किया था। चंद्रगुप्त प्रथम ने कुमार देवी जो लिच्छवी राजकुमारी थी से विवाह किया था। लिच्छवियों का उल्लेख हालांकि रामायण, महाभारत और बौद्ध साहित्य में नहीं हुआ है। लिच्छवियों का उल्लेख हालांकि रामायण, महाभारत और बौद्धिक साहित्यों में नहीं हुआ है, किंतु पाली धर्म ग्रंथों में उनका नाम अनेक बार आया है। जैन साहित्यों में भी लिच्छवियों का वर्णन है। लिच्छवी गणराज्य का हिस्सा थे। नेपाल की वंशावली के अनुसार लिच्छवी लोग सूर्यवंशी थे। लिच्छवी वज्जियों का हिस्सा थे। नेपाल वंशावली के अनुसार लिच्छवी लोग सूर्यवंशी थे। रॉक हिल के अनुसार शाक्य और लिच्छवी एक ही जाति की दो शाखाएं थी। रॉक हिल के अनुसार शाक्य और लिच्छवी एक ही जाति के दो शाखाएं थी, यानी कि समझ लिए तो एक बावां हाथ था, एक दाहिना हाथ था। मनु के अनुसार लिच्छवी लोग व्रात्य क्षत्रिय थे। वी ए स्मिथ के अनुसार लिच्छवी लोग तिब्बत से आए थे। लिच्छवी लोग कहाँ से आए थे? तो तिब्बत से। आर्य कहाँ से आए थे? तो ईरान से, तिब्बत से आए थे, परंतु इससे अनेक विद्वान समस्त नहीं हैं। मिथिला के विदेह, मिथिला के भागलपुर तथा दरभंगा जिलों के, मिथिला के भागलपुर तथा दरभंगा जिलों के भूभाग में विदेह गणराज्य स्थित था। बिहार के भागलपुर तथा दरभंगा जिलों के भूभाग में विदेह गणराज्य स्थित था। प्रारंभ में यानी कि शुरू में यह राजतंत्र था। यहाँ के राजा जनक अपनी शक्ति एवं दार्शनिक ज्ञान के लिए विख्यात थे, यानी कि जाने जाते थे। मिथिला के विदेह का वर्णन वेदों, ब्राह्मणों, रामायणों और महाभारत में आता है। प्रारंभ में राजतंत्र या राजा के जनक अपनी शक्ति या दार्शनिक ज्ञान के कारण यह विख्यात थे, जाने जाते थे। मिथिला के विदेहों का वर्णन वेदों, ब्राह्मणों, रामायणों और महाभारतों में आता है। उस समय उस समय उनका राजतंत्रात्मक शासन के अधीन था। उस समय उनका राज्य राजतंत्रात्मक शासन के अधीन था, यानी कि उसके अंदर था। लेकिन बुद्ध काल में यह संघ राज्य बन गया। विदेह लोग भी वज्जी संघ के सदस्य थे। उनकी राजधानी मिथिला या जनकपुर में स्थित था।
बुद्ध के समय बुद्ध के समय मिथिला एक प्रसिद्ध व्यापारिक नगर था। बुद्ध के समय मिथिला एक प्रसिद्ध व्यापारिक नगर था, जहाँ श्रावस्ती के व्यापारी अपना माल लेकर आते थे। बुद्ध के समय मिथिला एक क्या था? प्रसिद्ध व्यापारिक नगर था, वहाँ सामान बेचे जाते थे, जहाँ श्रावस्ती के व्यापारी, श्रावस्ती के लो, व्यापारी लोग वहाँ मिथिला में आकर अपना माल बेचते थे और लाते थे। इन दिनों इस क्षेत्र में आठ छोटे बड़े गणराज्यों का उद्भव हुआ, यानी विकास हुआ। शक्तिशाली गणतंत्रों में घिरे होने के कारण ही इन सभी ने मिलकर वज्जी महासंघ की स्थापना की, जो बाद में लिच्छवी संघ के नाम से विख्यात हुआ। विदेह राजवंश का प्रारंभ इक्ष्वाकु के पुत्र निमि विदेह से माना जाता है। विदेह राजवंश का प्रारंभ कब हुआ? तो इक्ष्वाकु के पुत्र जो सूर्यवंशी के थे, इक्ष्वाकु के पुत्र निमि निमि विदेह से माना जाता है, जो सूर्यवंशी थे। दूसरे राजा मिथि जनक विदेह थे। दूसरे राजा कौन थे? तो मिथि जनक विदेह थे, जिसने मिथिला की स्थापना की थी। मिथिला की स्थापना की थी तो मिथि जनक विदेह। इनके नाम से स्पष्ट हो रहा है कि मी से मिथि और मी से मिथिला की स्थापना किसने किया था? तो मिथि जनक विदेह ने। इसके बाद सभी राजाओं के नाम से जनक शब्द जुड़ने लगा। दूसरे राजा मिथि जनक विदेह थे, जिसने मिथिला की स्थापना की। इसके बाद सभी राजाओं ने, यानी कि मिथि जनक विदेह के बाद जितने राजा हुए उनके नाम में जनक शब्द जुड़ने लगा। विदेह राजवंश के पच्चीसवें राजा सिरध्वज जनक थे। विदेह राजवंश के पच्चीसवें राजा सिरध्वज जनक थे, जिनकी पुत्री का जिनकी पुत्री सीता का विवाह अयोध्या नरेश दशरथ के पुत्र राम से हुआ। जो भारत में राम भगवान यानी कि राम लक्ष्मण दोनों भाई के नाम से जो रामायण में प्रसिद्ध हैं। तो जनक शब्द जुड़ने लगा। विदेह राजवंश के पच्चीसवें राजा सिरध्वज जनक थे, यानी कि सीता जी का बाप राजवंश के पच्चीसवें राजा सिरध्वज जनक थे, जिनकी पुत्री और सिर जनक के पुत्री थी कौन? सीता, जो हमारी सीता माता राम भगवान की पत्नी थी। सीता का विवाह अयोध्या अयोध्या के नरेश दशरथ के पुत्र, यानी कि दशरथ भगवान यानी राम भगवान के पिता दशरथ यानी कि राम भगवान से शादी हुआ। इस वंश के प्रारंभिक यानी कि शुरुआती चरणों में कुल 503 राजा हुए थे, यानी कि इस वंश के प्रारंभिक चरणों में कुल तिरपन राजा सॉरी कुल तिरपन राजा हुए थे। विदेह राजवंश के द्वितीय चरणों में कुल पंद्रह राजा हुए। विदेह राज के विदेह राजवंश के द्वितीय चरण में कुल पंद्रह राजा हुए, जिनमें जनक विदेह का नाम सर्वाधिक महत्वपूर्ण था, जिनमें जनक विदेह का नाम सर्वाधिक था, जो मिथिला का स्थापना किए थे मिथि जनक विदेह। इनके दरबार में विद्वानों की प्रतियोगिता हुई, यानी कि विदेह जनक यानी मिथि जनक विदेह के दरबार में विद्वानों लोगों की एक प्रतियोगिता यानी कि परीक्षा यानी कंपटीशन हुई, जिसमें याज्ञवल्क्य विजय हुई, जिसमें कौन जीता तो याज्ञवल्क्य विजय हुई यानी कि जीता। इसकी जानकारी बृहदारण्यक उपनिषद से मिलती है। इसकी जानकारी कहाँ से मिलता है तो बृहदारण्यक उपनिषद से मिलती है। इस राजवंश में इस राजवंश में करल जनक आखिरी राजा हुए। इस राजवंश में करल जनक थे जो आखिरी राजा हुए। इसके बाद मगध के राजा महापद्मनंद ने इसे अपने राज्य में मिला लिया। इसके बाद मगध के राजा महापद्मनंद ने इसे अपने राज्य में मिला लिया। मगध साम्राज्य उत्कर्ष एवं विस्तार। वर्तमान बिहार की राजधानी पटना गया जिलों के क्षेत्र में स्थित मगध प्राचीन भारत का एक प्रमुख राज्य था। वर्तमान बिहार की राजधानी पटना एवं गया जिलों के क्षेत्र में स्थित मगध प्राचीन भारत का एक प्रमुख राज्य था। यह बुद्धकाल में एक शक्तिशाली व संगठित राजतंत्र बन गया। मगध राज्य का प्रारंभिक इतिहास महाभारत में वर्णित है। मगध बिहार का प्रारंभिक इतिहास महाभारत में वर्णित है, यानी कि उसमें लिखा हुआ है। मगध साम्राज्य पर शासन करने वाले प्रथम राजवंश के विषय में पुराणों तथा बौद्ध ग्रंथों में भिन्न भिन्न विवरणों में मिलता है। यानी कि मगध साम्राज्य पर शासन करने वाले प्रथम राजवंश के विषय में पुराणों यानी कि पुराणों तथा बौद्ध ग्रंथ में अलग अलग विवरण में मिलता है, जो मगध साम्राज्य पर शासन किस किस ने किया था। पुराणों के अनुसार मगध का राजवंश बृहद्रथ वंश से प्रारंभ होता है। पुराण के अनुसार अगर देखें देखा जाता है तो मगध का राजवंश बृहद्रथ वंश के प्रारंभ से होता है। बृहद्रथ वंश, तो चलिए बृहद्रथ बृहद्रथ वंश के बारे में पढ़ते हैं।
बृहद्रथ ने मगध में बृहद्रथ वंश की स्थापना की थी। तो बृहद्रथ ने मगध में बृहद्रथ वंश की स्थापना की थी। बृहद्रथ के पिता का नाम चेतीराज वसु था और बृहद्रथ के पिता का नाम चेतीराज वसु था। इस वंश के राजाओं में सर्वाधिक प्रसिद्ध बृहद्रथ का पुत्र जरासंध हुआ। यानी कि इन राजाओं में, इन संस्थापक यानी कि स्थापना की बृहद्रथ वंश में से इस वंश के राजाओं में सर्वाधिक प्रसिद्ध यानी कि सर्वासिद्ध माने जाने वाले बृहद्रथ का पुत्र जरासंध हुआ। जरासंध इस वंश का सबसे प्रतापी राजा था। उसने काशी, कोसल, चेदी, मालवा, विदेह, अंग, बंग, कलिंग, कश्मीर और गंधार के राजाओं को भी पराजित किया यानी कि हरा दिया। जरासंध को भीम ने द्वंद्व युद्ध में पराजित करके उसका वध कर लिया था। जरासंध को भीम ने, भीम राजा ने जरासंध को द्वंद्व युद्ध में यानी कि दूसरे युद्ध में पराजित करके उसका वध कर दिया यानी मार दिया था। इसके बाद उसका पुत्र सहदेव शासन, शासक बना। बृहद्रथ वंश का अंतिम राजा चिरुपिजय था, चिर रिपुंजय था। यानी कि बृहत वंश का अंतिम राजा चिरपन चिरपुंजय था। चिरपुंजय की हत्या उसके मंत्री पुलक ने कर दी थी। यानी कि चिरपुंजय के राजा ने उसका मंत्री पुलक ने कर दिया एवं अपने पुत्र को राजा बना दिया। यानी कि उसका जो मंत्री था पुलक, उन्होंने चिरपुंजय की हत्या कर दी और पुलक ने अपने बेटे को राजा बना दिया। बाद में एक दरबारी मही ने पुलक और उसके पुत्र को मार कर मारकर अपने पुत्र बिंबिसार को गद्दी पर बैठा दिया। जस करनी तस भोगनी वाला बात हो गया। चिरपुंजे की हत्या उसके मंत्री, चिरपुंजे के जो मंत्री था पुलक ने हत्या कर दिया और अपने बेटे को अपने बेटे को राजा बना दिया। बाद में एक दरबारी जो दरबार में आता जाता रहता है, एक दरबारी ने महीने पुलक और उनके पुत्र दोनों बाप बेटा को मारकर अपने पुत्र बिंबिसार को गद्दी पर बैठा दिया। तो जस करनी तस भोगनी भोगिए बाबू, गजब है शासकों लोग की कहानी भैया। बृहद्रथ की राजधानी को वसुमती या गिरिव्रज अथवा कुशाग्रपुर के नाम से जाना जाता था। यानी कि बृहद्रथ की राजधानी को वसु वसुमती या गिरिव्रज अथवा कुशाग्रपुर के नाम से जाना जाता था। उसके बाद है हर्यंक वंश।
हर्यंक वंश बौद्ध ग्रंथों के अनुसार मगध का प्रथम हर्यंक वंश, जिसका कहीं कहीं हर्यक या हरियाण वंश के रूप में भी उल्लेख हुआ है, और प्रथम शासक बिंबिसार था, जिस और हर एक वंश का प्रथम शासक बिंबिसार था। वस्तुतः एक राजनीतिक शक्ति के रूप में बिहार का उत्कर्ष सर्वप्रथम मगध सम्राट बिंबिसार के शासनकाल में हुआ। बिंबिसार 544 से चार सौ बानवे ईसा पूर्व तक इसका शासन था। बौद्ध ग्रंथ महावंश के अनुसार हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार ने पंद्रह वर्ष की आयु में सिंहासन प्राप्त किया और आधी शताब्दी से अधिक समय तक मगध पर शासन किया। उसी के अधीन मगध का साम्राज्य विस्तार आरंभ हुआ। उसी के समय मगध का साम्राज्य विस्तार आरंभ हुआ। उसकी राजधानी गिरिव्रज या राजगृह था। कूटनीतिक संबंध और साम्राज्य विस्तार। बिंबिसार एक महत्वाकांक्षी शासक था और योग्य कूटनीतिज्ञ भी। अपनी राजनैतिक स्थिति सुदृढ़ करने के लिए उसने वैवाहिक संबंधों की नीति अपनाई। उसकी पहली पत्नी कौशल देवी कौशल की राजकुमारी थी। बिंबिसार की पहली पत्नी कौशल देवी कौशल की राजकुमारी थी। इस विवाह में दहेज के रूप में बिंबिसार को काशी का क्षेत्र प्राप्त हुआ। साथ ही कौशल का शासक प्रसेनजीत उसका मित्र हो गया। बिंबिसार को काशी का क्षेत्र प्राप्त हुआ दहेज के रूप में, साथ ही कौशल का शासक, कौशल का जो शासक था प्रसेनजीत, उसका मित्र हो गया बिंबिसार का। उसकी दूसरी पत्नी चेलना, बिंबिसार की दूसरी पत्नी चेलना, जिसे चेल्हाना या वैशाली के लिच्छवी शासक परिवार की राजकुमारी थी, इस विवाह से वज्जियों के साथ संबंध सुदृढ़ हुआ। यानी कि बिंबिसार को चेलना की यानी चेल्हाना की वैशाली राजकुमारी से शादी होने के बाद बिंबिसार को वज्जियों के साथ संबंध अच्छा हो गए। उसकी दूसरी, उसकी तीसरी पत्नी पंजाब की मद्र राजकुमारी क्षेमा थी। यानी कि बिंबिसार के अभी तक कुल कितने पत्नी हुए तो तीन, एक चेलना जो वैशाली की राजकुमारी थी और दूसरा तीसरा जो पंजाब की मद्र राजकुमारी क्षेमा थी और एक पहले पढ़ चुके पश्चिमी और दूसरी पश्चिमी और उत्तरी सीमाओं को सुरक्षित कर लेने के बाद बिंबिसार ने अपने पूर्वी पड़ोसी अंग के राज्य पर चढ़ाई कर वहां के शासक ब्रह्मदत्त का वध कर दिया। अंग की राजधानी चंपा में उसने अपने पुत्र अजातशत्रु को शासक नियुक्त किया। बिंबिसार ने अंग की राजधानी चंपा में उसने अपने पुत्र अजातशत्रु को शासक नियुक्त किया। अवंती के शासक चंड प्रद्योत महासेन के साथ हुआ। अवंती के शासक चंड प्रद्योत महासेन के साथ हुआ। उसका युद्ध अनिर्णित रहा। अंततः दोनों ने मैत्री कर ली, यानी कि दोनों ने दोस्ती कर ली। प्रद्योत के उपचार के लिए प्रद्योत के उपचार के लिए बिंबिसार ने अपने निजी चिकित्सक जीवन जीवक को उज्जैन भेजा। बिंबिसार का कूटनीतिक संपर्क गंधार के शासक से भी रहा। बिंबिसार ने युद्ध और कूटनीति से मगध के क्षेत्रों का विस्तार किया और अपनी प्रतिष्ठा में वृद्धि की। बिंबिसार ने अपने बड़े पुत्र दर्शक को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर रखा था, जो अजातशत्रु को पसंद नहीं था। अतः उसने पिता को कैद कर खुद को राजा घोषित किया। बिंबिसार ने अपने बड़े पुत्र दर्शक को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर रखा था, जो अजातशत्रु यानी कि उसका पहला पुत्र था, उसको पसंद नहीं था। अतः उसने अपने पिता को कैद कर खुद को राजा घोषित कर लिया। बौद्ध स्रोतों में अजातशत्रु को अपने पिता का हत्यारा कहा गया है। बौद्ध अगर स्रोतों में देखा जाता है तो अजातशत्रु को अपने पिता का हत्यारा कहा गया है, परंतु जैन स्रोतों इनसे इससे सहमत नहीं है। लेकिन जैन जो स्रोत हैं इनसे सहमत नहीं है। बिंबिसार का निधन लगभग चार सौ बानवे ईसा पूर्व में हो गया। इतिहास में बिंबिसार को ऐसा प्रथम शासक माना जाता है जिसने अस्थायी सेना रखी। इस प्रकार उसे सैन्य अथवा सैन्या भी कहा जाता है बिंबिस बिंबिसार को। बिंबिसार ने सेना में पहली बार हाथी का प्रयोग किया था। तो ऐसा कौन सा राजा था जिसने सेना में हाथी का प्रयोग किया था? तो बिंबिसार एक राजा था जिसने सेना में पहली बार हाथी का प्रयोग किया था और ये तीन शादियां की थी। अजातशत्रु अजातशत्रु चार सौ बानवे से चार सौ साठ ईस्वी तक राज किया, इसका शासन था। अजातशत्रु हर्यंक वंश का था। अजातशत्रु हर्यंक वंश का था, उसका नाम कुनिक भी था। वह अपने पिता बिंबिसार की भांति साम्राज्यवादी था। अजातशत्रु हर्यंक वंश का था और उसका नाम कुनिक भी था। वह अपने पिता बिंबिसार की भी साम्राज्यवादी था। उसके समय में कोसल से मगध का संघर्ष छिड़ गया था। यानी कि अजातशत्रु के संघर्ष के समय कोसल में संघर्ष छिड़ गया था। बिंबिसार की मृत्यु के पश्चात उनकी पत्नी कौशल देवी की भी दुख से मृत्यु हो गई। बिंबिसार के मरने के बाद उनकी पत्नी का कौशल देवी का भी मृत्यु हो गया। बहन कौशल देवी की मृत्यु से प्रसेनजित बड़ा क्रोधित हुआ। यानी कि प्रसेनजित का बहन कौन था? तो कौशल देवी। उनके मरने के बाद उसका भाई को प्रसेनजित ने बहुत गुस्सा हुआ और मगध को दिए गए काशी के अनेक ग्राम को पुनः अपने अधिकार में मिला लिया। प्रसेनजित ने अपने बहनों यानी कि बिंबिसार को दहेज में जो काशी दिए थे वो अनेक ग्रामों के यानी कि शहरों या गांवों को पुनः अपने अधिकार में ले लिया, जो दोनों राज्यों में संघर्ष का कारण बना। कौशल के साथ संघर्ष, कौशल के साथ संघर्ष, कौशल और मगध के बीच संघर्ष में प्रसेनजित पराजित हो गया। यानी कि कौशल और मगध के बीच संघर्ष यानी कि स्ट्रगल जारी हुआ और उसमें प्रसेनजित यानी कि कौशल की भाई का पराजित यानी की हार हो गई तथा उसने भागकर श्रावस्ती में शरण लिया और प्रसेनजित ने भागकर यानी कि बिंबिसार के सार ने भागकर श्रावस्ती में जगह ले लिया। साला प्रसेनजित ने भागकर शरण ले लिया बिंबिसार का। दूसरी बार युद्ध में अजातशत्रु पराजित हो गया और जब दूसरा बार युद्ध हुआ तो उस दूसरा बार युद्ध में अजातशत्रु पराजित हो गया तथा प्रसेनजित ने अपनी पुत्री वजीरा का विवाह अजातशत्रु से कर दिया। अजातशत्रु के समय में काशी का प्रांत अंतिम रूप से मगध में मिला लिया गया। अजातशत्रु के अजा दूसरी बार युद्ध हुआ तो अजातशत्रु पराजित हुआ तथा प्रसेनजित ने अपनी पुत्री वजीरा का विवाह अजातशत्रु से कर दिया। दूसरी बार युद्ध, पहली बार युद्ध में प्रसेनजित ने हार कर श्रावस्ती में जगह लिया, शरण लिया। दूसरी बार युद्ध फिर किया तो अजातशत्रु पराजित हो गया। दूसरा बार में अजातशत्रु हार गया तो अजातशत्रु हारने के बाद प्रसेनजित ने अपनी पुत्री वजीरा का विवाह अजातशत्रु से कर दिया। यानी कि अजातशत्रु भैगना था और भैगना का विवाह अपने मामा अपने बेटी से बिंबिसार का सा बिंबिसार का साला था प्रसेनजित, और प्रसेनजित की पुत्री हुई बिंबिसार की सरबेटी, और बिंबिसार का बेटा था अजातशत्रु, और ये मामा ने अपनी बेटी का शादी अजातशत्रु से कर दिया, वजीरा का विवाह अजातशत्रु से कर दिया। गजब स्थिति था। अजातशत्रु के समय में काशी का प्रांत अंतिम रूप से मगध में मिला लिया गया। अजातशत्रु के समय काशी का प्रांत अंतिम रूप से मगध में मिला लिया गया। वज्जी संघ के साथ संघर्ष, वज्जी साथ संघ के साथ संघर्ष कोसल ने कोसल से निपटने के बाद अजातशत्रु ने वज्जी संघ की ओर ध्यान दिया। कोसल को जब निपट लिया, जीत लिया, दूसरी युद्ध में तो हार गया था, लेकिन मामा ने ही अपनी बेटी से भांजा को शादी करने के बाद अजातशत्रु ने वज्जी संघ की ओर ध्यान दिया। उसके बाद वहाँ तो निपट गया तो वज्जी संघ की ओर ध्यान दिया। वैशाली वज्जी संघ का प्रमुख राजा था। वैशाली जो था वज्जी संघ का प्रमुख राजा था, जहाँ के शासक लिच्छवी नरेश थे। दोनों राज्यों के बीच बिंबिसार के समय से जारी मनमुटाव अजातशत्रु के समय संघर्ष में बदल गया। दोनों राज्यों के बीच बिंबिसार के समय से ही जारी मनमुटाव अजातशत्रु के समय संघर्ष में बदल गया। लिच्छवी राजकुमारी चेलना बिंबिसार की पत्नी थी, यानी कि अजातशत्रु का एक माने तो माँ ही थी, सौतेली या अपन माँ। तो लिच्छवी राजकुमारी चेलना बिंबिसार की पत्नी थी, जिसमें उत्पन्न दो पुत्र हल और बेहल थी, यानी कि सौतेली माँ, इसे स्पष्ट हो गया। उसने अपना हाथी और रत्नों का एक हार दे दिया था। बाद में मनमुटाव के कारण जब अजातशत्रु ने उनसे वह उपहार वापस मांगा तो दोनों भाई हल और बेहल अपने नाना लिच्छवी नरेश चेटक के पास जाकर रहने लगे। फलतः अजातशत्रु क्रोधित यानी कि गुस्सा हो गया था। जाकर रहने लगा, फलतः अजातशत्रु क्रोधित यानी कि गुस्सा हो गया। वज्जी से युद्ध करने के लिए वज्जी से युद्ध करने के लिए गंगा, गंडक और सोन नदियों के संगम पर एक सैनिक छावनी का निर्माण हुआ, दोनों में युद्ध होने के लिए, जहाँ से वैशाली पर अभियान में सुविधा हो, जहाँ से वैशाली पर अभियान में सुविधा हो।
यह क्षेत्र पाटलिपुत्र कहलाया, जो बाद में पाटलिपुत्र के नाम से विख्यात हुआ। यह क्षेत्र पाटलिग्राम कहलाया, जो बाद में पाटलिपुत्र के नाम से विख्यात हुआ। मगध के विस्तृत साम्राज्य की राजधानी बना। मगध की विस्तृत राजधानी साम्राज्य की राजधानी बना। सोलह वर्ष तक चले इस युद्ध में, सोलह वर्ष तक चले इस युद्ध में छल से भी काम लिया गया था। भगवती सूत्र के अनुसार अजातशत्रु ने अपने मंत्री वस्सकार की सहायता से वज्जी संघ के सदस्यों में फूट डालकर, जिसके दोगलापन कहते हैं, यानी कि उसमें कुटनपन कर उसकी शक्ति को कमजोर कर दिया। तत्पश्चात उसने वैशाली पर आक्रमण कर उसे जीत लिया। इस प्रकार गंगा नदी के दोनों ओर मगध का आधिपत्य स्थापित हो गया। परंतु अभी भी अवन, अवंती का राजा मगध का प्रबल शत्रु बना हुआ था। मज्झिम निकाय के अनुसार अवंती नरेश प्रद्योत के अनुसार आक्रमण किए जाने की आशंका को ध्यान में रखते हुए अजातशत्रु ने राजगृह की रक्षा सुरक्षा हेतु किलाबंदी कराई, जिनकी दीवारों मल पर जिनकी दीवारों के अवशेष अभी भी दिखे जा सकते हैं। मूल पर अधिकार, मूल पर अधिकार, मल पर अधिकार, यानी कि लिच्छवियों को पराजित करने के बाद राज्य लिच्छवियों को पराजित करने के बाद अजातशत्रु ने मल्ल संघ पर आक्रमण कर उसे परास्त कर दिया, उसको भी हरा दिया। इस प्रकार पूर्वी उत्तर पर उत्तर प्रदेश के एक बड़े भूभाग पर उसका अधिकार हो गया। भास के अनुसार अजातशत्रु ने वैवाहिक संबंध के द्वारा वत्सव को अपना मित्र बना लिया। यानी कि भास के अनुसार अजातशत्रु ने वैवाहिक संबंध द्वारा वात्सव को अपना मित्र बना लिया। अजातशत्रु की धार्मिक नीति उदार थी। बौद्ध तथा जैन दोनों ही ग्रंथों उसे अपने अपने मत का अनुयायी मानते थे। ऐसा प्रतीत बौद्ध तथा जैन दोनों ही ग्रंथों उसे अपने अपने मत का अनुयायी मानते, ऐसा प्रतीत होता है कि पहले वह जैन धर्म से प्रभावित था, परंतु बाद में बौद्ध हो गया। भरहुत स्तूप की भरहुत स्तूप की एक वेदिका के ऊपर अजातशत्रु का भगवान बुद्ध की वंदना करने संबंधी लेख अजातशत्रु भगवती वंदते उत्कीर्ण मिलता है, जो एक उसके बौद्ध होने का पुरातात्विक प्रमाण है। अपने शासनकाल के आठवें वर्ष में बुद्ध के महापरिनिर्वाण के पश्चात अजातशत्रु ने उनके अवशेषों पर राजगृह में स्तूप का निर्माण करवाया था। उसमें शासनकाल में राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया। सिंहली अनुश्रियों के अनुसार लगभग बत्तीस वर्षों तक शासन करने के बाद अजातशत्रु लगभग 460 ईसा पूर्व में अपने पुत्र उदयन उदय द्वारा मार डाला गया। उदयभद्र या उदासीन लगभग चार सौ उनसठ से चार सौ चवालीस ईसा पूर्व। उदयभद्र अथवा उदयन उदयन अजातशत्रु के बाद चार सौ उनसठ ईसा पूर्व में मगध का राजा बना। बौद्ध ग्रंथों में उदयभद्र को कृत्यहंता बताया गया, जबकि जैन ग्रंथों में उसे कृतभक्त कहा गया। जैन ग्रंथों में उसकी माता का नाम पद्मावती मिलता है। उदयन अपने पिता अजातशत्रु के शासनकाल में चंपा का राज्यपाल या उपराज्य राजा था। जैन मतानुसार पिता के निधन के बाद उसे कुलीनों व अमात्यों ने राजा बनाया। उसके जीवन काल की सबसे बड़ी और प्रमुख घटना पाटलिपुत्र नगर की स्थापना रही। उदयन ने गंगा और सोन नदियों के संगम पर इस नगर को बसाया तथा उसने राजगृह से मगध की राजधानी को हटाकर पाटलिपुत्र में स्थापित किया। उदयन जैन मत को अनुयायी था। उदयन जैन मत को अनुयायी था। उसने पाटलिपुत्र के मध्य में एक जैन चैत्यगृह का निर्माण करवाया। वह नियमित रूप से व्रत करता था तथा आचार्यों के उपदेश सुनता था। उपदेश सुनने के दौरान ही एक दिन मगध के प्रतिबंध प्रतिद्वंदी राज्य अवंती के राजा पोलक ने धोखे में उदयन को पुत्र उनके द्वारा मरवा दिया। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। हर एक वंश का अंतिम अंत कैसे हुआ इसके बारे में अगला नेक्स्ट वीडियो से हम लोग पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही। एक लाइक, एक कमेंट और एक सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे दोस्तों, मित्रों। तो आज के लिए इतना ही। Thank you. जय हिंद।